नमस्कार दोस्तों, आपके इस यूट्यूब ऐप पे जो घंटा बना, अगर आप इसको दबा दोगे तो मेरे कोई भी वीडियो मिस नहीं करोगे। ओके, तो अब एंजॉय करो।
Hello friends, welcome to Afari news. दोस्तों, आप लोग ने शारदा स्कैम के बारे में तो सुना होगा। आइए जानते हैं शारदा घोटाला है क्या। शारदा स्कैम पर कोलकाता से दिल्ली तक कोहराम मचा हुआ है। कोलकाता पुलिस कमिश्नर राजीव कुमार के घर जांच करने पहुंची सीबीआई टीम को ही पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। राजीव कुमार पर आरोप था कि उनकी अगुवाई में साल 2013 में हुई एसआईटी जांच में घोटाले में जुड़े सबूतों से छेड़छाड़ की गई है। उन्होंने कई लोगों को जानबूझकर क्लीन चिट दे दी गई, जो कि उन्हें नहीं देना था। आखिर ये घोटाला है क्या, आइए जानते हैं। शारदा चिट फंड से पहले चिट फंड को समझना ज़रूरी है। ये ऐसा रुपया जो कई लोग इकट्ठा होकर किसी एक स्कीम में लगाते हैं और इस तरह पैसा इकट्ठा करने को चिट फंड कहा जाता है। शारदा चिट फण्ड स्कैम पश्चिम बंगाल का दूसरा सबसे बड़ा आर्थिक घोटाला माना जाता है। आरोप है कि शारदा ग्रुप की 3 से 4 अलग कंपनियों ने लोगों को लुभावने ऑफर दिए। मसलन 25 साल में रकम 34 गुना का ऑफर दिया गया। मतलब ये है कि अगर आप कंपनी में 1 लाख रुपए लगाते हैं तो 25 साल बाद कंपनी की ओर से आपको 34 लाख रुपए वापस मिलेंगे। जगह जगह एजेंट नियुक्त करके छोटे निवेशकों से उनकी बचत के पैसे इकट्ठे किए गए। राज्य सरकार की एक जांच रिपोर्ट के मुताबिक शारदा ग्रुप की 4 कंपनियां Sharada realty, Sharada construction, Sharada tour and travels और शारदा एग्रो की अलग अलग स्कीमें लोगों के बीच जारी की गई। इन कंपनियों ने 3 तरह की स्कीमें चलाई। ये तीनों स्कीमों थी फिक्स्ड डिपॉजिट, रिकवरिंग डिपॉजिट और मंथली इनकम डिपॉजिट। इन स्कीमों के जरिए भोले भाले जमाकर्ताओं को बताया गया कि उनको निवेश के बदले कई गुना ज़्यादा रिटर्न मिलेगा और निवेशक लालच में आ गए। साथ ही प्रॉपर्टी या फॉरेन ट्रिप भी मिलेगा। इस तरह शारदा ग्रुप ने साल 2008 से 12 तक इन 4 कंपनियों के जरिए पॉलिसी जारी करके रुपया इकट्ठा किए। बिजनेस टुडे के मुताबिक इन स्कीमों के जरिए 4 लाख छोटे निवेशकों से लगभग 1200 करोड़ रुपए से लेकर 2500 करोड़ रुपए तक जुटाए। कंपनी ने पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आसाम, झारखंड और त्रिपुरा जैसे प्रदेशों में करीब 300 से ज़्यादा ऑफिस खोले। शारदा ग्रुप के चेयरमैन सुदीप सेन का ग्रुप की सभी कंपनियों की सभी जमा रकम पर पूरा कंट्रोल था। सेन का आरोप है कि उन्होंने फंड का गलत इस्तेमाल किया। इस तरह सुदीप ने companies act, SEBI act, IPC की जमकर धज्जियां उड़ाई। हालांकि घोटाला सामने आने के बाद ममता बनर्जी ने 500 करोड़ रुपए का फंड बनाने का ऐलान किया। ममता ने कहा कि इस घोटाले से जिन छोटे निवेशकों का पैसा लुट गया है उनको इस रिलीज फंड के जरिए वापस पैसा कराया जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है। मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। Thank you friends.